देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। An object starting from rest travels 20 metre in first two second and 160 metre in next four second. मतलब एक ऑब्जेक्ट है वो क्या कर रहा है यहाँ पे, पहले जो 20 मीटर है कितने में कर रहा है, दो सेकंड में कर रहा है 20 मीटर, ठीक है। और अगले चार सेकंड में यहाँ पे 160 मीटर ट्रेवल कर रहा है। तो हमें क्या बताना है, हमें बताना है what will be the velocity after seven second. तो यहाँ पे जो वेलोसिटी बतानी है सात सेकंड बाद यहाँ पे कितनी हो जाएगी, ठीक है। What will be the velocity after seven second from the start, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका सॉल्यूशन करते हैं। और यहाँ पे हमें एक्सेलरेशन नहीं दे रखा, हमें यहाँ पे एक्सेलरेशन नहीं दे रखा, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक्सेलरेशन को ए मान लेंगे। एक्सेलरेशन लेना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहाँ पे यूनिफॉर्म वेलोसिटी तो है नहीं कि यहाँ पे मतलब दो सेकंड में 20 मीटर चला और अगले दो सेकंड में भी यहाँ पे 20 मीटर चलता, तो ये यहाँ पे यूनिफॉर्म वेलोसिटी हो जाती, बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे लगेगा एक्सेलरेशन, तो इसलिए हम यहाँ पे लेंगे एक्सेलरेशन को ए, ठीक है। लेट लेट एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन को यहाँ पे हम क्या मान लेते हैं, ए मान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक्सेलरेशन को हमने क्या मान लिया, ए मान लिया। अब हम यहाँ पे लगाएंगे सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लगा रहा हूँ second equation of motion, S equal to क्या होता है हमारा, U T plus half A T square. तो यहाँ पे यू हमारी इनिशियल वेलोसिटी होती है, ए हमारा एक्सेलरेशन, टी हमारा टाइम और एस हमारा होता है डिस्टेंस ट्रेवल, जिसको हम स्मॉल एस से डिनोट करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं हमें क्या क्या वैल्यू दी गई है। तो इसको मैं पहले इक्वेशन फर्स्ट मान लेता हूँ और यहाँ पे हम दो भागों में कटेंगे। एक तो हम यहाँ पे दो सेकंड वाला करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट फोर सेकंड में कितना ट्रेवल किया। तो यहाँ पे मैंने दो पार्ट कर दिए इसके। तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या क्या गिवन है ये देख लेते हैं। हमें जो इनिशियल वेलोसिटी गिवन है जीरो, क्योंकि यहाँ पे था स्टार्टिंग पोजीशन रेस्ट में था वो, ठीक है। टाइम यहाँ पे पहले वाला लेके चलेंगे दो सेकंड के लिए, यहाँ पे कितना ट्रेवल किया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ऐसे हमारा डिस्टेंस यहाँ पे कितना ट्रेवल किया इसने, ट्वेंटी मीटर किया, तो यहाँ पे ट्वेंटी मीटर लिख देते हैं। अब इसमें यहाँ पे पुट कर देंगे तो एस हमारा क्या था, ट्वेंटी था, ठीक है। Initial velocity zero into time हमारा टू था प्लस हाफ एक्सेलरेशन यहाँ पे क्या था हमारा, ए था, क्योंकि यहाँ पे हमने ए ही माना है, और टी हमारा यहाँ पे क्या है, टू है, टू का हमने यहाँ पे कर दिया होल स्क्वायर, ठीक है। अब ये टू से ये वाला टू कट जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा ट्वेंटी इक्वल टू जीरो से टू करेंगे तो यहाँ पे जीरो आ गया और यहाँ पे हमारा क्या बचा, टू ए बचा, और यहाँ पे ए की वैल्यू क्या आ जाएगी, ट्वेंटी डिवाइडेड बाई टू, मतलब हमारी आ गई टेन, टेन के आगे मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। एक्सेलरेशन हमारा क्या, एक्सेलरेशन की जो यूनिट होती है क्या होती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है, ठीक है। अब मैं यहाँ से क्या करूँगा, इसकी यहाँ से मैं निकाल लूँगा इसकी वेलोसिटी।
तो यहाँ पे जो इसकी स्पीड है या वेलोसिटी कह सकते हैं उसको, तो यहाँ पे क्या होगा formula, u plus A T होता है, v equal to u plus A T होता है। अब मैं यहाँ पे इसकी वैल्यू पुट कर देता हूँ। इनिशियल वेलोसिटी जीरो थी, एक्सेलरेशन हमारा टेन निकल गया, टाइम हमारे यहाँ पे कितना था, दो सेकंड दे रखा था, तो यहाँ पे कितना निकल गया टोटल, टेन टू जा ट्वेंटी, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। मतलब स्पीड वेलोसिटी हमारी एक होती है जिसको हम वी से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे हमारी क्या हो गई, ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड हो गई। अब यहाँ पे सेकंड हम निकालेंगे, यहाँ पे किसके लिए निकालेंगे, फोर सेकंड के लिए निकालेंगे। अभी हमने यहाँ पे किसके लिए निकाला था, हमने निकाला था टू सेकंड के लिए। अब यहाँ पे जो निकालेंगे किसके लिए निकालेंगे, फोर सेकंड के लिए। तो यहाँ पे करते हैं इसको सॉल्व। तो सेम हमें यहाँ पे क्या दे रखा है, यू। अब यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी जीरो नहीं होगी, अब यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे क्या होगी हमारी, ट्वेंटी मीटर पर सेकंड होगी, ठीक है। ये जो अभी हमने निकाली, ये हमने अब इसकी इनिशियल वेलोसिटी निकाल दी यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, यू हमारा ट्वेंटी मीटर पर सेकंड हो जाएगा, ठीक है। टाइम हमारे यहाँ पे क्या होगा, फोर सेकंड होगा, टाइम फोर सेकंड हो गया। और यहाँ पे जो डिस्टेंस होगी वो अब कितनी हो गई, वन सिक्सटी मीटर हो गई, जैसे कि यहाँ पे ऊपर गिवन है वन सिक्सटी मीटर। अब यहाँ पे सेम फॉर्मूला लगाएंगे, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन का, U T plus half A T square, और सारी वैल्यू यहाँ पे पुट कर देंगे। एस कितना था हमारा, वन सिक्सटी था, इनिशियल वेलोसिटी अब यहाँ पे ट्वेंटी हो गई है, टाइम यहाँ पे फोर सेकेंड हो गया, plus half A T square है। तो एक्सेलरेशन हमारा यहाँ पे क्या था, एक्सेलरेशन हमारा लेट किया था ना हमने ए, तो यहाँ पे भी ए ही रहेगा। और टाइम यहाँ पे क्या था, फोर सेकेंड, तो फोर का होल स्क्वायर हो गया, यहाँ पे टी का स्क्वायर दे रखा है। इसको यहाँ पे अब कर लेते हैं सॉल्व। तो सॉल्व करना आना चाहिए, यहाँ पे कितना हो जाएगा, एट्टी हो जाएगा। तो यहाँ पे वन सिक्सटी, इसको मैं इधर ट्रांसपोज कर दूंगा तो ये एट्टी यहाँ पे आ जाएगा, और इक्वल टू में हमारा क्या रह गया, हाफ, यहाँ पे रह गया half into A into four four जा सिक्सटीन, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू एट जा सिक्सटीन, यहाँ पे एट आ गया। अब यहाँ पे सॉल्व करता हूँ तो यहाँ पे eighty equal to eight A आ गया, और यहाँ पे ए की वैल्यू निकालूंगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एट्टी डिवाइडेड बाई एट, तो यहाँ पे कितना आ गया हमारा, टेन आ गया, टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ गया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे इसकी क्या निकाल सकता हूँ, इसकी भी वेलोसिटी निकालनी है, तो यहाँ पे जगह नहीं बची, यहाँ पे मैं ऊपर कर देता हूँ इसको, तो ये मैं यहाँ पे करने जा रहा हूँ। तो ऊपर देख लो यहाँ पे, तो v equal to यहाँ पे क्या आएगा, u plus ए टी, जैसे कि मैंने यहाँ पे लगाया था, यहाँ पे लगाया था ना पहले फॉर्मूला, तो ये हमारा क्या होता है, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन होता है। सेम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो इनिशियल वेलोसिटी यहाँ पे जीरो है, प्लस एक्सेलरेशन हमारा यहाँ पे क्या था, एक्सेलरेशन अभी कितना निकलना है, टेन निकला, टाइम यहाँ पे क्या दे रखा है, सेवन सेकेंड। अब जो निकालेंगे यहाँ पे टाइम लेंगे, क्या लेंगे, सेवन सेकेंड का लेंगे, ठीक है। तो सेवन सेकेंड का लेंगे तो यहाँ पे कितना हो गया हमारा, सेवेंटी मीटर पर सेकेंड हो गया। ये क्या हो गया हमारा, इसका आंसर हो गया सेवेंटी मीटर पर सेकेंड, जो हमारा सात सेकेंड में यहाँ पे पूछा था ना वेलोसिटी कितनी होगी। और पहली बात, वेलोसिटी और स्पीड एक ही चीज़ होती है, स्पीड हमारी स्केलर क्वांटिटी होती है और वेलोसिटी क्या होती है हमारी वेक्टर। वेक्टर मतलब वहाँ पे डायरेक्शन के साथ साथ क्या करता है, ओ डायरेक्शन के साथ साथ वहाँ पे डिस्टेंस भी बताता है, जिसको हम मैग्नीट्यूड बोलते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे ये हमने फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगाई v equal to U plus A T, और यहाँ पे वैल्यू पुट करी, बट यहाँ पे 4 सेकंड पुट नहीं करेंगे, हमने यहाँ पे 2 सेकंड लिया था बट यहाँ पे नहीं लेंगे, यहाँ पे हम क्या लेंगे 7 सेकंड, क्योंकि यहाँ पे जो वेलोसिटी है बोली इसने 7 सेकंड की बोली है, ठीक है। तो ये हमारा हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।